देश दुनिया में कोरोना महामारी ने इतना डरा दिया है कि लोग अपना कोविड टेस्ट करवाने से भी इतना डर रहे हैं, यदि उनका टेस्ट पॉजिटिव निकला तो उन्हें घर से उठाकर ले जाएंगे। हमारे देश में अब तक कोरोना के साढ़े अठारह लाख मामले आ चुके हैं। वर्तमान समय में कोई दोस्त किसी अन्य दोस्त का हाल भी पूछ ले क्या चल रहा है तो जवाब मिलता है कोरोना के अलावा फिलहाल कुछ नहीं। कोई भी व्यक्ति अपने जीवन में इतना कभी नहीं डरा होगा जितना उसे कोरोना महामारी ने डरा दिया है। देश की जनसंख्या का कुछ हिस्सा बेपरवाह है, उन्हें कोरोना का भय नहीं है, सोशल डिस्टेंसिंग से उसे कोई मतलब नहीं है, उन्हें मास्क सैनिटाइजर से कोई लेना देना नहीं। और वहीं दूसरी तरफ खुद को व परिवार को सुरक्षित रखने वाले लोग हैं, चाहे वह कार्यालय जाएं या बाजार में, लेकिन वह नियमों का पालन कर रहे हैं। उन्हें अपने साथ दूसरों की भी चिंता है। कोरोना से संबंधित जो जानकारी आज हम आपको देने जा रहे हैं, आधुनिक भारत के पढ़े लिखे नागरिक होने के नाते ये जानकारी आपको लेनी आवश्यक है। कोरोना के लक्षण दिखने पर यदि आपका टेस्ट होता है तो लैब में रिपोर्ट आने पर ये ज़रूर पूछ लें कि आपके R T P C R में सी टी वैल्यू कितनी है। यह दावा हार्ट केयर फाउंडेशन के Dr. K.K Aggarwal ने एक वीडियो में किया है। उनका कहना है यही वह वैल्यू है जिससे आपको पता लग जाएगा आपके अंदर कोरोना संक्रमण कितना है। यह वैल्यू 24 से अधिक होती है तो आप कोरोना संक्रमण से ज़्यादा पीड़ित नहीं हैं और आपके द्वारा कोरोना दूसरे लोगों में फैलने की संभावना कम है। और यदि यही वैल्यू 24 या 24 से कम है तो आपको अलर्ट रहने की ज़रूरत होगी। लापरवाही न बरतें। इसी वैल्यू के बारे में हार्ट केयर फाउंडेशन के Dr. K.K Aggarwal ने क्या कहा, जरा सुने।
नमस्कार, greetings from Heart Care Foundation of India and Med Talks. मैं हूं Dr. K.K Aggarwal. ये वीडियो तो आपको शेयर करना है सबको, इसे वायरल करना बहुत जरूरी है, क्योंकि अब स्टडीज ये बताती हैं कि मेरी सीटी वैल्यू आरटीपीसीआर में कितनी होनी चाहिए। जब भी आपका आरटीपीसीआर टेस्ट पॉजिटिव आए तो लैब से पूछिए मेरी साइकिल थ्रेशोल्ड सीटी वैल्यू कितनी है, वो मना नहीं कर सकते। इस चीज को सुन के तो बिल्कुल मना नहीं कर सकते। अभी तक लोग सोच रहे थे इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, अब पता लग गई है। वैल्यू is 24। अगर इसकी वैल्यू 24 से ज्यादा है तो हो सकता है आपसे ये बीमारी और लोगों को ना फैले, आपका वायरल लोड बहुत कम है।
और अगर इसकी वैल्यू 24 से कम है तो आप हाईली इंफेक्शियस हो। तो वो सारे लोग जिनकी सीटी वैल्यू 24 से ज्यादा आती है, इसका मतलब है उनसे बीमारी दूसरों को होने की संभावना कम होती है। अभी तक हमें कट ऑफ नहीं मालूम था, अब रिपोर्ट्स कट ऑफ के बारे में बातचीत कर रही हैं। कट ऑफ इज 24। कल से बोलिए मेरा कोरोना टेस्ट पॉजिटिव है, मेरी सीटी वैल्यू 24 से कम है या 24 से ज्यादा है। याद रखिए नंबर 24, ये बिल्कुल याद रखना है आप सब लोगों को, और कम से कम इस मैसेज को 24 लोगों को अभी पहुंचाइए ताकि वो 24 नंबर आपको याद रहे। नमस्कार।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।